नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल akash etp में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हमारी स्टोरी का टाइटल है the truthful mongoose. Truth, truthful यानी ईमानदार, मनगूज यानी नेवला। चलो स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। Ram was a farmer who got wedded recently. वो यानी था, फार्मर यानी किसान। राम एक किसान था, रिसेंटली मीन्स यानी हाल, हाल ही में, जिसकी हाल ही में शादी हुई थी। वेडेड मीन्स शादी। The newly wedded couple were very sad that, that they did not have any child. Child means बच्चा, कपल मीन्स जोड़ी, वेडेड मीन्स शादी। और वह विवाहित जोड़ी इस बात से दुखी थी क्योंकि उनके कोई बच्चा नहीं था। For both were dearly in love with children, और वे दोनों बच्चों से बहुत प्यार करते थे। When Ram went to his fields to work, field means खेत, वर्क मीन्स काम करना। जब राम खेत में काम करने के लिए गया, ही फाउंड ए mongoose, और उसे एक नेवला पाया, मिला, और उसे एक नेवला मिला। It was very tired and weak. Tired means थका हुआ, वीक यानी कमज़ोर, और वह बहुत थका हुआ और कमज़ोर था। Ram, Ram brought the mongoose home, और राम नेवले को घर ले आया। हिज वाइफ, उसकी पत्नी, ब्रिंग अफेक्शनेट यानी कि स्नेह या प्रेम से, lady fed the mongoose well and soon the mongoose turn healthy. Feed की सेकंड फॉर्म फेड, और उसकी वाइफ उसे प्रेम से खिलाती जिससे वह स्वस्थ हो गया। नॉट ओनली दैट, इतना ही नहीं, the couple also got a child, और उसे एक बच्चा भी मिला। They both, both were very happy, और वह दोनों बहुत खुशी थे, खुश थे। राम सेड, राम ने कहा, look, look the mongoose have brought us good luck. नेवला हमारे लिए सौभाग्य है। We, we shall be thankful and treat the mongoose as your son. इस, हम इस नेवले को बहुत धन्यवाद करते हैं, इसे अपने बेटे की तरह मानते हैं।
मंथ पासेड, महीने बीत गए। वन डे, एक दिन, as the child was asleep in the cradle and a snake came slithering there. Asleep यानी गहरी नींद में, केटल मीन्स पालना, जिसमें बच्चे को सुलाते हैं ना उसे पालना। स्नेक मीन्स सांप, स्लिथरिंग यानी रेंगते हुए। एक दिन जब बच्चा गहरी नींद में सो रहा था तो रेंगते हुए सांप आया। As the snake was about to bite in the the child, जब सांप बच्चे को काटने ही वाला था, बाइट मीन्स यानी काटना, the mongoose leapt and killed the snake. Leapt means यानी छलांग मारना, और नेवला सांप के ऊपर छलांग मारा और उसे मार दिया। The mongoose run to it master with blood dripping from it mouth. Master यानी मालिक, नेवला मुँह से ड्रिपिंग यानी ड्रिपिंग यानी टप टपकना, ब्लड यानी खून, नावला नेवले के मुँह से खून टपकते हुए अपने मालिक की ओर दौड़ा। Ram saw the mongoose running toward him. Ram ने देखा कि नेवला मेरी तरफ आ रहा है, टुवर्ड यानी की तरफ। He also saw blooding dripping from the mouth, और उसने देखा कि उसके मुँह से खून भी टपक रहा है। He mistook that blood to be that of his child. उसने गलती से उसने गलती से सोचा कि यह तो मेरे बच्चे का खून है। ही थॉट, उसने सोचा। After also the mongoose it just a animals. नेवला तो एक जानवर है। He he should he should he should have bitten my child. Bitten यानी बिटन मीन्स काटना, माय चाइल्ड। यह तो दूध की चाहत में उसे मेरे बच्चे को काट लिया चाहिए था। It it in his haste Ram killed the mongoose and run to see what happen to his children. और राम ने नेवले को मार दिया और अपने बच्चे को देखने के लिए गया है।
There his child was fast sleeping in the cattle, और उस चाइल्ड यानी बच्चा, और उसका बच्चा आराम से केट, पालने में सो रहा था। Now now Ram was grief struck, और ग्रीफ यानी दुखी हुआ, राम बहुत दुखी दुखी हुआ। He had lost his dear pet due to his hasty decision. Pet यानी पालतू। उसने जल्दबाजी के लिए के लिए निर्णय के कारण उसका पालतू जानवर मारा गया। ठीक है, चलो इसका मोरल देखते हैं। Haste leads to grief and make waste, कि जल्दबाजी दुख की ओर ले जाता है और बर्बादी की बर्बादी का कारण बनती है। ठीक है, कैसी लगी स्टोरी? अगर थोड़ी भी पसंद आए तो लाइक share एंड सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ हो। Thank you.